बॉलिवूड एक्टर रितिक रोशन और उनकी पत्नी सुजैन खान का तलाख हुए पांच साल से ज्यादा का वक्त बीच चुका है हालकि इसके बावजूद भी ये एक अच्छे दोस्त हैं और ये जोड़े साथ में नजर राते रहते हैं आपको बता दे 17 तक शादी शुदस जिन्दिगी बिताने के बाद साल 2014 में इन्होंने आपसी तालमेल के बाद ये निर्ने लिया कि उन्हें अलग हो जाना चाहिए मालूम हो कि रितिक और सुजैन दोनों बच्चों की परवरिश को लेकर मिलते रहते हैं इतना ही नहीं ये दोनों एक दूसरे के साथ अकसर मजबूती से खड़े भी रहे हैं लेकिन सुजैन खान ने पांच साल के बाद रितिक से अलग होनी की अस्नी वज़ा बताई है आपको बता दें कि बॉलिवूड रिपोर्ट्स के अनुसार एक इंट्रिव्यू के दौरान रितिक रोशन की एक्स वाइफ सुजैन खान ने अपने 13 साल के रिष्टे को लेकर बताया कि हम लाइफ के एक ऐसी स्टेज पर पहुँच गए थे जहां हमने तैक किया था कि बहतर यही होगा कि हम अलग हो जाएं एक दूसरे के प्रती अवेयर होना बेहत ज़रूरी था और इसलिए हम जूट के सहारे रिष्टे में नहीं रहना चाथे थे लेकिन अलग होने के बाद आज भी एक अच्छे दोस्त हैं वहीं बता दें कि इंट्रिव्यू के दोरान सुजेन ने ये भी खुलासा करते होए बताया बहले ही मैं बाहर नहीं गूमते लेकिन हमीशा टच में रहते हैं वहीं हम अपने इस रिष्टे में आय मत भीदो बच्चों से दूर रख कर उनके लिए प्रतिबद हैं हम एक दूसरे को सम्मान करते हैं आपको बता दें कि सुजेन और रितिक अपने बेटो रिधान और रिहान अकसा वैकेशन पर नजर आते रहते हैं वहीं बता दें कि पिछले कुछ समय से रितिक रोशन की एकस वाइफ सुजेन अपनी जिन्दगी को लेकर काफी चर्चा में बनी रही हाली में खबरें हैं कि रितिक रोशन की एकस वाइफ सुजेन जल्द ही अपनी किसी दोस्त से शादी करने वाली हैं इस दोस्त को अरजुन रामपाल माना जा रहा था अब ये खबर सच होती नजर आ रही है बता दे कि सुजेन और अरजुन रामपाल को कैफे में एक साथ देखा गया सूतरों से खबर है कि सुजेन और अरजुन को कैफे में काफी खुश और रिलाक्स मूड में समय बिताते द देखा गया वहीं खबरों के मुताबिक उस वक्त पूरा कैफे खाली पड़ा था दोनों के बीच काफी इंपोर्टेंट बाते हो रही थी बातों की बातों में उन्हें पता ही नहीं चला कि कब कैफे में भीड बरना शुरू हो गई अरजुन और सुजेन को जैसे ही लगा ये खबर भी आ रही थी कि अरजुन ने भी पत्नी मेहर से तला के लिए अरजी दे दी है अब वाओं के वजार में ये खबर भी चल रही थी कि सुजेन के घरवाले उनके दूसरी शादी के सक्त खिलाफ हैं ऐसी खबरों से जुड़ रहने के लिए देखते रहें नाइक्स